कि हैं यह हैं विज्ट फ्रेंड्स में उनी लंगर्क आजम बनाएंगे बैंगन का बर्ता तो उसके लिए यापर पेरे 500 ग्राम बैंगन लिया हुए आप देख सकते हैं बर्ता बनाने के लिए इस तरीके का फ्रेश बैंगन चाहिए तो इसको बूल लेंगे बूना हुआ यह आई प्रेश इसे लोता मेर्ण साजी बैंगन का भिट बैंगन का बसैंट पर बहुती जादागी लंग लिया दो यह रखके दृओता हुए तो मैं बहुती तरीके से ज़ाता बहुती तरीके से घ्र्न जादा लीए इसको में सारे चिलको को पार लोगि और आसको वbles स्क्र ऐखी चुराम ने को चाहिए मिलति दाउं जाट सबसक्राइब जी गजार क्या से लेटीजर से लिए मिलेट उनिय Cap dhm करणी सब्सक्राणले तो सबी ऑनियन को मैंने घला टमाटर लिए बिलीए हैं तो तो आने ने के लिए 1500 ग्रामटर लिस भार्ट तो तुमाटर को मैं अच्छे से वॉश कर रहा था देख सकते हैं आप मैंने बहन बहन को भी चिलका उतारने के बाद साफ पानी से अच्छे से वॉश कर लिया है और मैं इसकी इतनी पटली लेयर इस तरीके से निकालोंगी जिससे कि अगर हमारा बहन खराब भी होगा तो मैं बहुत ही इसी तरीके से वॉन दिख जाएगा तो मुसको निकाल सकते हैं तो इसी तरीके से अब भी अपने बहन के बढ़ते को एक बढ़ते को एक बढ़ते को बनाए बैसे तो मैंने यहां पर फ्रेश बैंगन यूज किया थे बट फिर भी हम इसको चेक कंटे के बाद ही तो इतनी पतली पतली लेयर में इसको बूनने के बाद और वाश करने के बाद निकालोंगी नाइव की हैल से तो हमें जो भी कुछ टाउट होगा तो वह किलियर हो जाएगा हमारा तो सारे बैंगन को मैं हमेशा ही इस तरीके से बॉयल इसको बूनने के बाद मैं हमेशा ही यार इसकी निकालती हूँ पतली पतली और आप देख सकते हैं बैंगन हमारा बिल्कुल फ्रेश निकला है बिल्कुल क्लियर है तो सेकिंड को भी मैं सेम तरीके से ही पतला पतला इसकी लिए निकालूंगी और इसको चेक करती जाओंगी कि मैंने पत्ती पत्ती लियर लगालकर इसको चेक कर लिया है और मैं इसको एक बड़े से बाउल में ट्रांसवर करूंगी और इसको अच्छे से मैश कर लूंगी तो यह बिल्कुल परफेक्ट निकला है आप देख सकते हैं तो इसको बड़े से बाउल में कर लेंगे ट्रांस मैं तो भी उपर बैंगन स्वाले की माड़ें संथा है लाकॉन तो पार मैं सब्सक्राइब 3 माश्दा माहिट उएड करें म assurance a ना पार शाद जी ने को हम होने की याल्टी ते कि हमारा हो चुका है इस लाइस का हवा ओनियन एड़ कर देंगे हो और इसको है अपर से मिडियं रखा हुआ है और मीडियूम फ्लेम पे ही में ओनियन को हलका सा कुक कर लूगी से बहुत जाद ऑवर कुक हमें नहीं करना है बैंगन के बरते में थोड़ा सा क्रंची साही अच्छा लगता है जो ओनियन होता है तो इसको बस 60% ही हम फुक करेंगे और मैंने इस कोईल में अच्छे से मिक्स कर लिया है देख सकते हैं ओनियन हमारा हो चुका है बढ़ते के लिए इस तरीके का हमें इसमें ओनियन चाहिए वन टीस्पून मैंने हल्दी आड़ कर दिया है यहां पर इसमें हाफ टीस्पून से थोड़ी सी आड़ करने के बाद बनाओंगी बहुत जादा टेस्टी लगेगा एक दम बढ़ती बढ़िया तंदूरी फ्लेवर आएगा इसके अंदर और बस मसालो को मैं भून लूँगी फ्लेम को मीडियम रख हुआ है मसाला को थोड़ा सम जादा ही बूनेंगे इसमें तो मैं इसको प्रॉपर तंदूरी बहांगन का बड़ता बना रही हूं तो इसलिए मुझे प्रॉपर इसमें यह वाला फ्लेवर चाहिए था तो इसलिए मैं इसमें एक आड़ कर रही हूं आप इसके बीन इसको बना सकते हैं कुछ तेर के लिए मसालो को इसी तरीके से भूनने के बाद 400 g लिये हुए हैं तो यहां पर बरता बनाऊंगा अठकी करोंगी है तोढ़ी हम सारे मसाले मच्छे से मीक्स कर लेगे हो जाएगा तब तक हमें इसे कुक करना है तो यहां पर इसको मिक्स कर लेंगे तंडूरी भरता जोई वह बहुत ही जादा टेस्टी लगता है इन 12 कुए उन्हमने व्हुत ही बहुत ही холод रे सी दिधा प्रटेत तेरी से जग ताया है रही बहुत ही यह लगता है ट कफेटीक सफट में सेपड़ डिए दीच निया यह पर ट्यार करण के ओंवा को कवर कर दिया है और वॱछ रिक, ट्यार करने के लिए शोड डिया है तो इसो जासर्ट में गया होड़ी सफीन यहां पर ज़जा कर दिया है 1 पींच钉 मластск पाउडर, 1-2 चीज पून-लाल Summit-1 तेबलमिच पाउडर, 1 टेबलिसपून-धनिया पाउडर अभी मसाले को अच्छे से लाधस स isn mó Juice ज मचक्ष बूननों ही अच्छा साई श्याशन। इनै। बहुत ही बड़ी हा फ्लेवर आएगा इससे इसका और टेमाटो एड़ कर देगे क्योंकि मसाला बूंच चुका है यह थोड़ा सा कॉंटिटीज की कम है तो इसको मसाले में टेमाटो को अच्छे से मिक्स कर लेंगे तो यहाँ पर वर्न टेबली स्पूनिस में मैंने पानी एड़ गया था तो उसको भी मैंने कवर करके मसाले को पकने के लिए चोड़ दिया है इसमें भी टेमाटो सॉफ्ट हो जाएंगे और इसको एक बार दूसरे वाले को में चेक कर लूँगी तो यह भी टेमाटो हमारे ब मैश कर लूँगी जो थोड़ा बहुत बड़ा पीस होगा इसके अंदर तो दोनों ही आप देख सकते हैं एक साथ हमारे रेडी हो चुके हैं तो इसमें जो मैश किया हुआ है बेंगन हमारा उसको मिक्स कर लूँगी तो यहाँ पर यह वाली कॉन्टिटी थोड़ी कम करें चूर पाउडर की मौझ ज़ादा यमी लगती है तो इसको मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे इसको फलेम को मीडियम रखंगे और कंटीनिउस को चलाती होंगी पहले इस वाले को रेडी कर लेगे रता वीडावत ओन वाले को अम इसको भूनना बहुत ज़्याधा जर साथ बहुत 後नेन के भरते को मैंने भून CAR इतरा तयार का ए bredi इसको तो अलग रख देगे क्योंकि रीडि despite ुणिंडय बढ़ता हन thoughtful कर लिया और इसकी ग्रेवी भी देख सकते हैं वहतनी वाइब रख चुकियों यह जोड़ोरी बेहंगन कबड़ता देख सकते हैं और इसको एक बार चेक कर लेंगे तो अब देख सकते हैं यह भी बड़िया से पक चुका है बहुत ही बड़ी खुश्बु आर तमाटो भी इसके सॉफ्ट हो चुके हैं तो इनको भी इस पैचुला की हैल्फ से हलका सा मैश कर लोगी चो टमाटो हलका सब बड़े पीसी से हैं और इसमें एड़ करेंगे हम यहां पर मैश किया हुआ नमक अधिक रहीं तेस्पून से थोड़ा सा ज़ाधा एड़ करेंगे नमक आप अपने टेस्ट के अ कोडिंग इ जतना भी मैधक मेरा धूँआ फैंगंगे अपी आइड कर सक्थेमर कर दोटेंगे को बहुत आफंगे इसको बहुत ही बुखना है नहीं प्रोफ से पहले कर देंगे सों जतना भूझे दो भी है दोटेंगे बहुत ही नख़, मेरा फैंगा भी अज पर दूल्टी Mr . तो इसको कंटिन्यों में चलाते हुए बौनती जाओंगी देजक का कलर तो बहुती बढया हो Чुका का कलर भी हलका सड आर को जाता है जर्च हो जाता तो बस बैंगन का बढ़ता है यह भी हुमारा बुन-बुन का रेडी हो चुका है यह तो दोनों ही बैंगन के बरते बनकर हमारे रीडी हो चुके हैं ये बहुत ही ज़ादा यमी बने हो तो इसको मैं डिशाउट कर लोगे आप देख सकते हैं गाइस कितना ज़ादा टम्टिंग है या और बहुत ही चटपटपटा सा बना हुआ है यह तो दोनों ही बैंगन के बढ़ते को मैंने याप पर डिशाउट कर लिया है तो एक without onion बनाया है मैंने आप जो onion खाना पसंद नहीं करते वो इस तरीके से यहाँ पर बना सकते हैं without onion और मैंने इस वाले को मैंने onion बना कर तैयार किया है तो आप इसे पेड़ाये पूरी फुल्के राइस किसी अपनी पसंद की किसी भी चीच के साथ आप इसको छा सकते हैं देख सकते हैं कितना जादा अपे पर हुआ हुआ है आई होप आप सभी को ये वीडियो पसंद आएगा अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल पंड़ा है तो प्लीज मेरे चैनल को सस्क्राइब करें तो मिलते हैं नाक्स वीडियो में